Shah Rukh Khan की आगामी फ़िल्म Pathan की रिलीज़ डेट आ गई है। जी हाँ, बॉलीवुड में 30 साल पूरे होने पर अभिनेता ने अपने फैंस को खास तोहफा देते हुए अपनी मोस्ट अवेटिंग फ़िल्म Pathan के रिलीज़ डेट की घोषणा कर दी है। इस फ़िल्म में शाहरुख खान के अलावा dipikapadukon, जॉन अब्राहम भी नज़र आने वाले हैं। अपने लुक का खुलासा करते हुए शाहरुख खान ने सोशल मीडिया पर मोशन पोस्टर भी शेयर किया है। इस पोस्टर में गन फ्लेक्सिंग डेंजरस लुक में नज़र आ रहे हैं, जो एक खतरनाक मिशन के लिए तैयार हैं। Pathan का पोस्टर जारी करते हुए शाहरुख खान लिखते हैं, तीस साल आपका प्यार और मुस्कान अनंत है। चलिए अब Pathan की बात करते हैं। यह फ़िल्म 25 जनवरी 2023 को हिंदी, तमिल और तेलुगु भाषा में रिलीज़ हो रही है। शाहरुख खान के इस खास दिन के खूबसूरत सेलिब्रेशन के बारे में बताते हुए निर्देशक सिद्धार्थ आनंद कहते हैं, शाहरुख खान के 30 साल भारतीय सिनेमा के इतिहास में अपने आप में एक सिनेमैटिक मोमेंट है। हम उनके लाखों फैंस के साथ इसे ग्लोबली सेलिब्रेट करना चाहते थे। आज शाहरुख खान का दिन है, हमें इसके बारे में दुनिया को बताने की ज़रूरत है। ये टीम Pathan का शाहरुख को अनगिनत यादों और मुस्कुराहटों के लिए thank you कहने का तरीका है, जो सिनेमा में अपनी अविश्वसनीय यात्रा के दौरान उन्होंने हम सभी को दिया है। वो आगे कहते हैं, Pathan का शाहरुख खान का लुक बहुत सहज कर रखा गया है। दुनिया भर के फैंस लंबे वक्त से उनके लुक को जारी करने की मांग कर रहे हैं, लेकिन हमें लगा कि इसे रिलीज करने के लिए इससे बेहतर दिन नहीं हो सकता। मुझे उम्मीद है कि लोगों को और शाहरुख के प्रशंसकों को Pathan का लुक पसंद आएगा। Pathan के रूप में शाहरुख के लुक के बारे में सिद्धार्थ कहते हैं, एक मिशन थ्रिलर में वो alpha man of the mission है, जो भारत के एक्शन जॉनर में नया बेंचमार्क स्थापित करेगा। जब आपकी फ़िल्म में शाहरुख खान, dipikapadukon और जॉन अब्राहम जैसे सुपरस्टार हों, तो आपको हर मामले में शानदार रहना होगा। मुझे नहीं लगता कि Pathan के साथ हम दर्शकों को कहीं से निराश करेंगे। Bureau report, Real Express.